दुनिया तब हैरान रह गई जब कुछ वग्यानिकों ने देखा कि शिरिलंका की जमीन पर कुछ ऐसे पौधे उग रहे हैं, जो पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ हिमाले की परवतों पर पाय जाते हैं। उन पौधों को देखने के बाद हर किसी के मन में सिर्फ एक ही सवाल था, कि जो पौधा पूरी दुनिया में सिर्फ हिमाले की परवतों पर उगता है, वो पौधा हजारों किलोमेटर दूर शिरिलंका कैसे पहुँचा। कि टीम ने रामायन की कहानी के कुछ और अंशों को ढूनना शुरू कर दिया, जिससे ये साबित किया जा सके कि रामायन कोई कहानी नहीं, बलकि वास्त्विक्ता थी। लंका में आग इस खोज ने दुनिया भर के वैग्यानिकों को सोचने पर मजबूर कर दिया, कि रामायन की कहानी बिलकुल सच है। हनुमान जी के पैरों के निशान जब रावन मातासीता का अपहरण करके लंका लेकर चला गया, तब भगवान राम ने मातासीता को ढूनने के लिए हनुमान को आदेश दिया। हनुमान जी अपना विकराल रूप लेकर समुद्र को चलांग लगा कर पार किये थे, और शिरलंका में एक पत्थर के ऊपर उतरे थे। जब हनुमानजी का विकराल रूप है शिरलंका की पत्थरों पर उत्रा तो शिरलंका की पत्थरों में उनके पैरों के निशान बन गए। इपैरों के निशान बिल्कुल उसी जगह पर है, जिस जगह पर रामायन में हनुमान जी के उतरने की बातों को लिखा गया है। लाखों साल पुरानी गुफा रावन जिस वक्त माता सीता का परण करके लंका लेकर गया था उस वक्त माता सीता को एक गुफा के अंदर कैद करके रखा गया हाल ही में पुरातातो विभाग को श्रिलंका के इस गुफा के बारे में पता चल गया जब पुराता तो विभाग की लोगों ने उस गुफा के हर एक पहलू को जाँचा तो उन्हों ने देखा गुफा के अंदर कुछ रामायन से जुड़े अजीवगरीब चित्रकारी की गई है ये सभी चित्रकारी आज से हजार या फिर दो हजार साल पहले के नहीं बलकि लाखों साल पुरानी है आप भी यहाँ बनी तस्वीरों पर नजर डाल सकते हैं इन गुफाओं में ऐसी तस्वीरे बनी हुई है जो कुछ हजार नहीं बलकि लाखों करोडों साल पुरानी है और संजीवनी बूटी पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पाई जाती थी। वो है हिमाल्या का दुरोणागिरी परवत। लेकिन हाली में वेग्यानिकों ने देखा वही संजीवनी बूटी का दुल्लब पौधा शिर्लंका ने भी उसी जगह पर मौजूद है। जहां पर रावन और राम के बीच युद्ध की बात कही जाती है। उस पौधे को वहाँ पर देखने के बाद दुनिया भर के वेग्य पहाड़ी को उठाकर वापस हिमाले के पास रखने गए थे। लेकिन हैरानी की बात तो यह है कि आज भी द्रोणागेरी परवत पर उसे निशान को देखा जा सकता है। जहां से हनुमान जी ने इस पहाड़ी को उठाया था और वापस से रखा। यही वज़ाए कि आज द जिरोणागेरी परवत को भगवान की तरह पूजा जाता है। खैर यह तो हमारा सनातन धर्म है ही ऐसा जहां हम प्रकृति के हर एक रूप की पूजा करते हैं। राम सेतु। रामायन की कहानी वास्तिक है या फिर कालपनिक। इसका सबसे बड़ा सबूत तो भारत और श्र पूरी दुनिया भर के वैग्यानिक इस बात को कुबूल कर चुके हैं कि यह वही पूल है जिसे भगवान चिरीराम की वानर सेना ने कई दिनों की महनत के बाद तयार किया था। वैग्यानिकों ने ये भी कहा था कि शिरलंका और भारत के बीच जो पूल जैसे आकरती अब हमें कमेंड में बताइए तैरने वाले पत्थर रवेंड की कहानी के उन दो कैरेक्टर के बारे में आप जरूर जानते होंगे जिनका नाम नल और नील था जिनके दौर फैंका गया पत्थर पानी में डूपता नहीं था तैरता था हैराने की बात तो यह है कि वो तैरने वाले पत्थर पूरी दुनिया में कहीं और नहीं पाये जाते बलकि सिर्फ और सिर्फ उसी जिवाए पर पाये जाते हैं जहाँ पर भारत और श्रिलंका के लिए पुल को तयार किया गया था अगर इस तरह के पत्थर कहीं वास्ताओं में मौजूद होते तो वो दुनिया के और भी कौने में होने चाहिए लेकिन हेरतंगेस तरीके से तरने वाले पत्थरों की मौजूदगी पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ भारत और श्रिलंका के समुदरी किनारे पर मिलते हैं जहां पर भगवान श्री राम ने पुल बनाने की शुरुआत की थी कुछ शूदगरताओं का कहना है कि उस पत्थर के अंदर कुछ ऐसे ततो पाया जाते हैं जिसके वज़े से जो पत्थर पानी के भीतर नहीं डूपते अगर ऐसी बात है तो आज से नजाने कितने साल पहले श्री राम के वानर सेना को इस बात का पता कैसे चला कि ये खास तरह के पत्थर पाने में नहीं डूपते वैसे इस बारे में आपके क्या सूचना है कोमेंड में बताना विशाल का हाती अगर आपने रामार्ण की कहानी ध्यान से देखी है तो उसमें इस बात को दिखाया गया है कि रावन ने अपनी लंका की रखवाली के लिए बड़ाई भारी भरकम हातियों को तैनात किया था हालही में पुरा तत्वय भाग को हातियों के कुछ ऐसे अवशेश मिले हैं जिन गाकार सामाने हाती से पांच गुना बड़ा है जो साफ तोर पर इस बात के और इशारा करता है कि ये वही हाती है जिसका इस्तमाल रावन ने अपनी लंका की रखवाली के लिए था रावन की लंका दोस्तो हाली में आर्केयोलिजिस्ट की टीम ने शिर्लंका के ऐसे पुराने महल के खंडर को ढूंड लिया है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये हजारों साल पुराना है और तोर उस महल के अंदर ऐसे इसे गुप्त रास्ते बनाए गए है जो पूरे तरह से इस बात के और इशारा करते है कि ये वही महल है जिसका इस्तमाल रावन किया करता था क्योंकि हजारो लाखो साल पहले के महल का अस्तितु मिलना सिर्फ और सिर्फ रामायनी की तर्फ ही इशारा करता है ये तो आप सब भी जानते होंगे कि रावण ने बाद में मातासीता को अशोग वाटिका में भीज दिया था क्योंकि माता सिता किसी भी कीमत पर रावन के महल में प्रिवेश नहीं करना चाहती थी लेकिन हरानी की बात तो यह है कि हजारों साल पुरानी इस जगह को आज भी श्रिलंका में सुरक्षित रखा गया है और तो और आज भी महा के लोग उसे अशोग वाटिगा यह नाम से ही जानते हैं अगर कोई भी बात कालपनिक होती तो इस तरह से किसी भी स्थान को सुरक्षित नहीं रखा जाता श्रिलंका के अशोग वाटिगा इस बात को साबित करती है कि रामायन की काणी में जो कुछ भी दिखाया गया है वो पहले भी हो चुका है भगवान राम ने जब रावन का वद किया था तब उन्हें पश्चाताप करना पड़ा था लेकिन भगवान श्री राम की हाथों एक ब्राम्मन का कतल हो गया था वो रावन ब्राम्मन था इसी पश्चाताप के लिए भगवान राम को चार शिवलिंग बनाने का अदेश मिला था जिन में से एक शिवलिंग को माता सीता ने तयार किया था दो शिवलिंग को हनमान जी ने तयार किया था और एक शिवलिंग स्वैम भगवान शिरी राम अपने हाथों से तयार किये थे रामायन में जिस जगह पर भगवान शिरी राम के द्वारा हाथों से शिवलिंग बनाने का जिक्र किया गया है उसी जगह पर आज भी वो शिवलिंग मौजूद है जिसे हम रामलिंगम के नाम से जानते हैं आप किसी भी वक्त उस मंदिर में जाकर भगवान चरी राम के दोरा बनाये गए शिवलिंग का दर्शन कर सकते हैं दोस्तों एक बात तो साफ है कि पश्चिम सब्वेता के कुछ लोग हर वक्त भारत और सनातन धर्म के खिलाफ बोलते रहते हैं चाहे बात भारत के वेदों की हो भारत की योगा की हो या फिर भारत से जुड़ी कोई भी सांस्कृतिक या परानिक बात हो पहले वो लोग विरोध करते हैं लेकि नंत में उन्हें मजबूरन सनातन धर्म के हर बात को सुईकार करना पड़ता है क्योंकि सनातन धर्म के वेदों में या फिर पुराणों में जिन भी बात का जिक्र किया गया है बुकालपनिक नहीं है बलकि पूरी तरह से वास्तुएक है ये वज़े कि सेकड़ों बार नकारने के बावजूद भी दुनिया भर के वेग्यानिकों को ये मानना पड़ता है कि रामायन की घटनाएं वास्ता में हो चुकी है सनातन धर्म के जिस योग संस्कृति को पस्चमी सभेता के लोग नकारते आ रहे थे आज पूरी दुनिया योगा को फॉलो करती है दुनिया भर के लोग आज सनातन धर्म के आयरुवेद को अपना रहे हैं जबकि एक वक्त था जब पस्चिम सभेता के लोग भारत के आयरुवेद का मजाक उड़ाते थे दोस्तो एक बात तो सत्य है वास्तिक्ता को प्रमान की ज़रूरत नहीं पड़ती वक्त के साथ हर एक चीज़ खुद सामने आ जाती है दोस्तो एक वीडियो आपको कैसी लेगी कॉमेंट में बताना ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आउन करना बिलकुल मत भूलना क्योंकि दर्थ एडवेंचर एन हिंदी की टीम आपके लिए ऐसी ही इनफॉर्मेटिव वीडियो लाती रहती है